Hello my dear student, आपके अपने चैनल Shiv classes में आपका स्वागत है। अगर आप इस चैनल में अभी आप पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें, ठीक है, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ओके, तो आज हम जो डिस्कस करेंगे तो ये हर एक कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में ये ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कोई भी एग्ज़ाम दो, सभी में एक दो क्वेश्चन यहाँ से दिख ही जाते हैं। ओके, तो हम यहाँ से देखेंगे कि कभी कभी हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है कि 1 से 15 के बीच प्राकृतिक संख्याओं का योगफल कितना होगा, है ना। 15 से 30 के बीच की प्राकृतिक संख्याओं का योगफल कितना होगा, 1 से 50 के बीच प्राकृतिक संख्याओं का योगफल कितना होगा। तो ऐसे क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं। तो इनके लिए जो सबसे बेहतरीन फार्मूला है लगाने का, तो देखते हैं सबसे पहले इसका फार्मूला समझते हैं, ठीक है। मैंने 3 क्वेश्चन यहाँ पे लिया है, ठीक है, जो 3 प्रकार से क्वेश्चन को पूछे जाते हैं। तो पहला है कि 1 से 15 के बीच प्राकृतिक संख्याओं का योगफल कितना होगा। ओके, इनका 1 से 15 के बीच जितने भी natural numbers हैं उनका समेशन क्या होगा, है ना। सेकंड है कि 1 से 30 के बीच इवन संख्याओं का योगफल कितना होगा। फिर लास्ट है एक क्वेश्चन, 1 से 20 के बीच विषम संख्याओं का योगफल कितना होगा। तो अगर हम एक एक करके इनको सॉल्व करेंगे लिखकर तो हमें बहुत टाइम लगेगा, बट हमें क्या है कि एग्जाम में हमें कुछ फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में इनको सॉल्व करना होता है, ठीक है। तो इसके लिए जो सबसे आसान तरीका है वह है कि सबसे पहले इसका फार्मूला देखते हैं कि 1 से 15 के बीच प्राकृतिक संख्याओं का योगफल कितना होगा। तो जो इसका फार्मूला है वह है n into n plus 1 upon 2, ठीक है। तो n हमारा क्या है, अंतिम संख्या, क्या है, अंतिम संख्या, अंतिम संख्या गुणे n, n भी क्या है हमारा अंतिम संख्या, ठीक है। अब प्लस 1, अब बाई का 2 करना है, या इसी को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, अंतिम संख्या क्या है, 15 है, तो 15 रख दिए। अब क्या है, ब्रैकेट में 15 प्लस 1 है बाई 2। तो अब दोस्तों यहाँ से देखो 15 था 15, तो 15 रख दिया हमने। अब ये ब्रैकेट है तो ब्रैकेट में 15 प्लस 1 क्या हो जाएगा, 16, 16 अपान 2। अब 2 8 जा 16, 8 आ गया, तो 15 8 जा 120, यही हमारा राइट आंसर होगा। तो बहुत ही आसान है, हमें ये फार्मूला लर्न करना है और हम फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में हम आंसर पाएंगे इसका। ओके, अब जैसे एक है 1 से 30 के बीच सम संख्याओं का योगफल कितना होगा। तो इसके लिए सबसे पहले यह समझना है कि 1 से 30 के बीच सम संख्याएं कितनी होंगी। तो क्योंकि 1 से 30 के बीच में हमारी विषम संख्याएं भी शामिल होंगी और सम संख्याएं भी शामिल होगी। ठीक है, तो अगर हम ऐसे भी लिखें 1 2 3 4 5 ऐसे 30 तक, तो हम देखेंगे कि इसमें 15 हमारी सम संख्या होंगी, ठीक है, और 15 ही हमारी विषम संख्या होंगी। ठीक है, तो हमें क्वेश्चन में क्या पूछा है हमसे कि सम संख्या कितनी होगी। तो इसके लिए जो फार्मूला होता है वह है n into n plus 1। यहाँ पे क्या था प्राकृतिक संख्याओं के लिए n multiply n plus 1 upon 2, और यहाँ है n multiply n plus 1 bracket में। ओके, तो ये ध्यान रखना है। तो अब n हमारा क्या है, हमें क्या फाइंड हो गया, 15 हो गया सम संख्या, तो 15 और ब्रैकेट में 15 प्लस 1, तो कितना हो गया 15, अब मल्टीप्लाई 15 प्लस 1 16। ठीक है, तो अब यहाँ से हमें मल्टीप्लाई करना, अब हमें ऐसे मल्टीप्लाई नहीं करना है कि 15 का 6, ठीक है, तो हमें कुछ इस तरह से सॉल्व नहीं करना है कि 15 का मल्टीप्लाई 16 से करेंगे, ऐसे नहीं करेंगे। ऐसे करने से हमें बहुत टाइम लग जाता है, बट हमें एग्जाम के लिए हमें बताया ना कि हमें फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में करना है। तो इसके लिए जो करना है तो हम कैसे करेंगे कि जैसे 15 मल्टीप्लाई 16 किया तो हमें 16 का करना पड़ेगा, तो 16 5 जा 80 का 0 कैरी आया 8, और 16 1 जा 16 और प्लस 8, तो 16 प्लस 8 कितना हो जाएगा, 16 में प्लस 4 जो ऐड करोगे, 4 जोड़ोगे तो 20 होगा, और प्लस 4 और करोगे, प्लस 4 और, तो क्या हो गया 24, है ना, 24, तो कितना हो गया 240। यही हमारा राइट आंसर होगा। ओके, अब देखते हैं कि जैसे क्वेश्चन पूछता है कि 1 से 20 के बीच विषम संख्याओं का योगफल कितना होगा। बहुत इंपॉर्टेंट है, हमेशा एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं हमेशा, तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आपको शेयर करना है। अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें। ओके, तो अब देखो क्या है कि 1 से 20 के बीच विषम संख्याओं का योगफल कितना होगा। तो 1 से 20, तो जैसे कि हमने इस क्वेश्चन में बताया था कि अगर 1 से 20 के बीच में हमारी सम संख्याएं भी होंगी, विषम संख्याएं भी होंगी, तो यहाँ से हमारी 1 से 20 के बीच में 10 हमारी सम संख्या होंगी और 10 हमारी विषम संख्याएं होंगी। ठीक है, तो यहाँ से हम क्या करेंगे कि जो एक तरीका ये भी है जो बहुत ही आसान है, बहुत ही इजी है, तो हम क्या कर सकते हैं 20/2 भी कर सकते हैं। तो यहाँ से भी डायरेक्ट हमें 10 मिल जाएगा। ओके, तो यहाँ से हम क्या करेंगे, जो इसका फार्मूला है वह है बहुत ही आसान है, इजी है, n square होगा। ठीक है, विषम संख्याओं के लिए अगर हमें फाइंड करना है तो n square. अब n के जगह हम क्या रख सकते हैं, 10 हमको मिला है, तो 10 का स्क्वायर क्या हो जाएगा, 10 मल्टीप्लाई 10, तो 10 10 ज़ा 100, तो यही हमारा राइट आंसर होगा। तो ये ऐसे कुछ क्वेश्चन थे जो हमेशा एग्जाम पॉइंट्स ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम है सभी के लिए हमेशा इंपॉर्टेंट्स होते हैं। ओके, तो इनको आपको 1 से 2 बार आपको उनको वॉच करना है, ठीक है, और इसको अच्छे से समझना है, समझ कर ही इनका आंसर करना है। ओके, तो I hope आपको ये समझ में आए होंगे। ठीक है, तो इनको आपको 2 से 3 बार आप देखकर अच्छे से इसको जो फार्मूला है इनको आपको लिखना है, ठीक है, और इसको रिवाइज करना है। और भी आप ये यहाँ से आप नंबर चेंज करके कितने भी क्वेश्चन आप यहाँ से फॉर्मेशन कर सकते हैं, क्वेश्चन बना सकते हैं और उनका आंसर कर सकते हैं। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.